नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का solution with Rishabh YouTube channel में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में फिक्स Preposition से रिलेटेड Practice set लिया है। इस Practice set में 31 क्वेश्चन कवर करेंगे। आप लोगों को जरूर बताना कि आप लोगों ने 31 में से कितना स्कोर किया है और इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम के चैनल पे एक से दो दिन में मिल जाएगा। तो टेलीग्राम का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो आप सभी लोग जो है टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए और आप सभी लोग जो है यूट्यूब चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। यूट्यूब चैनल ज्वाइन करते ही आपको सभी वीडियोज़ की जो पीडीएफ होगी वो आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी और उसका पासवर्ड आपको चैनल के मेंबरशिप सेक्शन में आपको मिल जाएगा। जब आप सभी लोग चैनल को ज्वाइन कर लेंगे तो आपके यूट्यूब के होम पेज पे मेंबरशिप का ऑप्शन खुल जाएगा, तो उसमें आपको सभी वीडियोस की जो पीडीएफ का पासवर्ड होगा वो आपको मिल जाएगा। और पीडीएफ के लिए जो है आप लोग टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। लास्ट में आप लोगों ने 31 में से कितना स्कोर किया है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर पहले आप विजिट किए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन है question number 1, let us hope the best. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। फिक्स Preposition जो है पर्टिकुलर किसी वर्ड के बाद जो है फिक्स Preposition आएगी, तो यहाँ पे होप के बाद जो फिक्स Preposition है ये फॉर आता है होप के बाद, तो ऑप्शन यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। होप मीन्स होता है कि आशा करना, तो यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा let us hope for the best, मतलब कि हम जो है बेस्ट के लिए आशा करते हैं, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। और होप के बाद जो Preposition आता है ये फॉर आता है, ये फिक्स Preposition है, आप याद रखिएगा। सारे क्वेश्चन जो है मैंने फिक्स Preposition से लिए हैं, तो आप लोग जो है मैं बार-बार नहीं बताऊंगा कि ये फिक्स Preposition है, आपको बस याद रखना है। तो होप के बाद फॉर Preposition आता है, ऑप्शन यहाँ पे जो है बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो question, question number 2, he has exempted blank the fine. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। एग्जेम्प्टेड मीन्स होता है कि मुक्त करना या फिर बरी करना, तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे जो है सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। एग्जेम्प्टेड फ्रॉम होता है, तो ऑप्शन यहाँ पे जो है सी करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा he has exempted from the fine, मतलब कि उन्हें जुर्माने से छूट दी गई, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। एग्जेम्प्टेड के बाद जो फिक्स Preposition है फ्रॉम आता है, ऑप्शन यहाँ पे जो है सी करेक्ट हो जाएगा। अगले जो question, question number third, he will not be accused blank coming late. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो एक्सक्यूज्ड के बाद जो है दो Preposition आते हैं। जब एक्सक्यूज्ड का मतलब जो है क्षमा करना होगा तो आपको जो है फॉर Preposition यूज करना है, तो ऑप्शन यहाँ पे जो है ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। यहाँ सेंटेंस में जो है एक्यूज्ड का मतलब जो है क्षमा करना है, तो यहाँ पे जो है इसका ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा he will not be accused for coming late, मतलब कि देर से आने के लिए उसे माफ नहीं किया जाएगा, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। जब एक्सक्यूज्ड का मतलब जो है क्षमा करना होगा तो इसके बाद जो फिक्स Preposition है ये फॉर आएगा, ऑप्शन यहाँ पे जो है इसका ए करेक्ट हो जाएगा।
अगला जो question, question number 4, his hunger blank knowledge surprised us. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो इसके बाद फिक्स Preposition जो है फॉर आएगा, तो ऑप्शन यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा his hunger for knowledge surprised us, मतलब कि ज्ञान के लिए उनकी भूख ने हमें चौंका दिया। इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। हंगर के बाद जो है फॉर Preposition आता है, तो ऑप्शन यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो question, question number 5, they may be accused blank complying with this regulation. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। अभी मैंने ऊपर आपको बताया था जब एक्यूज्ड का मतलब जो है क्षमा करना होगा तो आपको फॉर Preposition यूज़ करना है, और जब एक्यूज्ड का मतलब जो है मुक्त करना होगा, मतलब कि किसी से बरी करना होगा, तो आपको जो है फ्रॉम Preposition यूज़ करना है। तो ऑप्शन यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। जब एक्यूज्ड का मतलब मुक्त करना होगा तो आपको जो है फ्रॉम Preposition यूज़ करना है, और जब एक्यूज्ड का मतलब जो है क्षमा करना होगा तो आपको फॉर Preposition यूज़ करना है। तो यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा they may be accused from complying with this regulation, मतलब कि उन्हें इस नियम का पालन करने से छूट दी जा सकती है। इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। मुक्त करने के सेंस में एक्यूज्ड का यूज़ हुआ है तो आपको फ्रॉम Preposition यूज़ करना है, और जब एक्यूज्ड का यूज़ जो है किसी मतलब की क्षमा के लिए यूज़ हुआ है तो आपको फॉर Preposition यूज़ करना है। दोनों Preposition मैंने आपको बता दिए हैं, आप दोनों को याद रखिएगा। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और अपने 10 फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर किया करें। अगला जो question, question number 6, he is the heir blank his uncle blank the uncle's property. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। जब जो है मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे जो है एच साइलेंट रहता है, इसको जो है आप एयर पढ़ते हैं, तो एयर के बाद जब आगे कोई पर्सन होगा तो आपको जो Preposition है ये ऑफ लगाना है। जब आगे कोई पर्सन होगा, जब आगे कोई पर्सन होगा तो आपको जो Preposition लगाना है ये लगाना है ऑफ। और जब एयर के बाद आगे उसकी संपत्ति के बारे में बात की जाए, आगे उसके सिंहासन के बारे में बात की जाए, आगे उसके शासन की बात की जाए, तो आपको जो है Preposition यूज़ करना है ये टू करना है। जब उसके आगे संपत्ति के बारे में बात की जाए या फिर उसके सिंहासन के बारे में बात की जाए या फिर शासन के बारे में बात की जाए, तो यहाँ पे जो है Preposition जो है यहाँ पे ऑफ आएगा और यहाँ पे टू आएगा। तो ऑप्शन यहाँ पे इसका सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा he is the heir of his uncle, यहाँ पे टू हो जाएगा the uncles property, मतलब कि वह चाचा की संपत्ति का उत्तराधिकारी है। ऑप्शन यहाँ पे जो है सी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो question, question number 7, the doctor's mistake proved fatal blank the patient's life. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। फैटल के बाद जो है फिक्स Preposition जो है टू आता है, तो यहाँ पे इसका जो है सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। फेटल जो है एक घातक होता है, मतलब कि अपने ही लाइफ के लिए। तो यहाँ पे जो है टू Preposition यूज़ करना है आपको, ये फिक्स Preposition है। तो यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा the doctor's mistake proved fatal to the patient's life, मतलब कि यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा डॉक्टर की गलती से मरीज की जान के लिए घातक साबित हुआ, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। फेटल के बाद जो फिक्स Preposition है ये टू आता है, ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो question, question number 8, would you favour me blank an early reply question mark. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो फेवर के बाद जब आगे कोई पर्सन होगा तो आपको विद Preposition यूज़ करना है। तो ऑप्शन यहाँ पे जो है बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। फेवर जो है जब किसी पर्सन के बारे में बात की जाएगी पर्टिकुलर, तो ऑप्शन यहाँ पे बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा क्या आप शीघ्र उत्तर देकर मेरा पक्ष लेंगे। किसी पर्टिकुलर बंदे का पक्ष लेने के लिए यहाँ पे जो है आप विद यूज करेंगे फेवर के बाद। ऑप्शन यहाँ पे जो है बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो question, question number 9, he spoke in favour blank his friend. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे आगे जो है पर्सन दिया है तो इस वजह से आपको विद यूज़ नहीं करना है, क्योंकि यहाँ पे इन फेवर ऑफ ये जो है फ्रेज है, तो यहाँ पे ये चीज़ आप लोग याद रखिएगा। कभी-कभी जो है फ्रेज भी आ जाती हैं, तो यहाँ पे इन फेवर ऑफ होता है हमेशा, आप ये चीज़ याद रखिएगा। अगर यहाँ पे इन ना होता तो यहाँ पे आप जो है विद यूज़ कर सकते थे, लेकिन यहाँ पे इन फेवर ऑफ ये जो है फ्रेज है तो यहाँ पे इसका ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा उसने अपने दोस्त के पक्ष में बात की। तो यहाँ पे जो है आगे दोस्त के बारे में बात की या फिर आगे किसी कंपनी के पक्ष में बात की, तो यहाँ पे जो है इसका ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। इन फेवर ऑफ होता है ये फ्रेज है, और नॉर्मली अगर फेवर के बारे में बात की जाए आगे कोई पर्सन हो तो आपको सिंपली जो है विद यूज करना है। तो यहाँ पे इसका जो है ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो question, question number 10, this situation is favourable blank me blank doing this. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। जब फेवरेबल के बाद आगे कोई पर्सन होगा तो आपको Preposition जो है टू यूज़ करना है, और जब आगे किसी समथिंग के बारे में बात की जाए तो यहाँ पे जो है फॉर यूज़ करना है। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। मैंने आपको क्या बताया, फेवरेबल के बाद जब आगे किसी पर्सन के बारे में बात की जाए तो आपको टू Preposition यूज़ करना है, और फेवरेबल फॉर समथिंग होता है। तो यहाँ पे जो है इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ऐसा करने के लिए यह स्थिति मेरे अनुकूल है, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो question, question number 11, it was divided blank several parts. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा।
जब डिवाइड जो है सेवरल पार्ट्स के बारे में बात की जाए, मतलब कि कई भागों में बांटा जाए, तो यहाँ पे जो है आप preposition जो है इनटू यूज़ करेंगे, तो यहाँ पे ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा। जब कई भागों में बांटने की बात की जाएगी तो आपको इनटू यूज़ करना है डिवाइड के बाद preposition. तो यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा इसे कई भागों में बांटा गया था, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12, यहाँ पे डिवाइडेड जो लिखा है इसको आप हटा दीजिए, ये डिवाइड है, divide the mangoes blank Ram and Shyam. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। जब पर्टिकुलर दो बंदों में बांटने की बात की जाएगी तो आपको पता है बिटवीन का यूज़ करेंगे, तो ऑप्शन यहाँ पे जो है सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। जब दो लोगों के बारे में बात की जाएगी तो आपको बिटवीन यूज़ करना है, और दो से अधिक लोगों के बारे में बात की जाए तो आपको अमंग यूज़ करना है, तो ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा। अगले जो question, question number 13, divide the mangoes blank the boys. तो the boys का मतलब होता है कि दो से अधिक लोगों की बात की गई है, तो दो से अधिक के लिए जो है अमंग का यूज़ करते हैं, और दो के लिए जो है हमने ऊपर क्या यूज़ किया था, बिटवीन। तो ऑप्शन यहाँ पे जो है सी करेक्ट हो जाएगा। दो से अधिक के लिए अमंग यूज़ करते हैं, मतलब कि आमों को लड़कों में बांट दो, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। दो से अधिक के लिए जो है अमंग यूज़ करते हैं, दो के लिए जो है बिटवीन यूज़ करते हैं, ये आप याद रखिएगा। और कई भागों में बांटने के लिए जो है डिवाइड के बाद इनटू preposition आता है, ये चीज़ आप लोग याद रखिएगा। अगला जो question, question number 14, don't mourn blank the dead. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे मॉर्न के बाद जो preposition आता है फिक्स preposition, ये फोर आता है, ऑप्शन यहाँ पे जो है डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। मतलब कि जो मृतकों के लिए जो है शोक मत करो, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। यहाँ पे मॉर्न के बाद फिक्स preposition जो है फॉर आता है, ऑप्शन यहाँ पे जो है डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो question, question number 15, I have no need blank more money. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे जो है नीड के बाद जो preposition हो जाएगा ये फॉर हो जाएगा, तो ऑप्शन यहाँ पे जो है सी करेक्ट हो जाएगा। अगर ऑप्शन में जो है ऑफ दिया होता तो आप इसको भी सही कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोनों preposition यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे। आपको जो है पेपर में अगर ये क्वेश्चन बनता है किसी भी एग्जाम में तो आपको दोनों में से कोई एक preposition आपको देखने को मिलेगा, तो आप उसको एक को टिक कर सकते हैं। मैंने आपको बताने के लिए दोनों बता दिए हैं। तो यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा मुझे और धन की कोई आवश्यकता नहीं है, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगले जो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16, फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और अपने 10 फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर किया करें। अगले जो question, question number 16, I am in need blank money. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा। मैंने अभी आपको बताया नीड के बाद जो है फॉर और ऑफ दोनों preposition करेक्ट हैं। आपको ऑप्शन में जो है केवल एक देखने को मिलेगा, तो आप दोनों में से किसी एक को टिक कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोनों कभी भी आपको साथ साथ नहीं मिलेंगे, ये चीज़ आप लोग याद रखिएगा। ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा मुझे पैसों की ज़रूरत है, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगले जो question, question number 17, he is obsessed blank the idea. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा।
ऑब्सेस्ड के बाद जो है दो Preposition आते हैं, एक आता है बाई, एक आता है विद। तो यहाँ पे दोनों ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे। आपको एग्जाम में जो है दोनों ऑप्शन कभी भी साथ साथ नहीं मिलेंगे। ऑब्सेस्ड के बाद जब आगे विद या फिर बाई Preposition आएगा तो आगे आपको समबडी समथिंग देखने को मिलेगा। ये चीज़ आप लोग याद रखिएगा। तो यहाँ पे दोनों ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे। आपको कोई एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एग्जाम में, तो आप ये चीज़ याद रखिएगा। दोनों आप लोग याद रखिए, ऑब्सेस्ड के बाद विद भी करेक्ट है और यहाँ पे बाई भी करेक्ट है। तो यहाँ पे जो है एक ऑप्शन को आप लोग हटा दीजिए, तो यहाँ पे इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे दोनों करेक्ट हैं, दोनों कभी भी आपको साथ साथ नहीं मिलेंगे। बस मैंने आपको बताने के लिए जो है दोनों लिखे हुए हैं। तो यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा वह जो है आइडिया से ग्रस्त है, मतलब कि पीड़ित है। ऑप्शन यहाँ पे डी करेक्ट हो जाएगा और यहाँ पे जो है विद भी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18, why are people so obsessed blank money question mark. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे जो है बाई नहीं दिया है, तो यहाँ पे इसका जो है केवल बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे अगर बाई दिया होता तो इसको भी आप सही कर सकते हैं, लेकिन नहीं दिया है तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि मैंने आपको दोनों बताने के लिए यहाँ पे लिखे हुए थे। तो यहाँ पे दोनों Preposition यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ बाई ऑप्शन में नहीं दिया है तो इसको आप हटा देंगे, केवल यहाँ पे जो है इसका विद ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अभी मैंने बताया ऑब्सेस्ड के बाद बाई और विद दोनों करेक्ट हैं और समबडी समथिंग आगे देखने को मिलेगा आपको, तो यहाँ पे इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा जो लोग हैं ये पैसे के लिए इतने जुनूनी क्यों हैं, यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगले जो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19, poverty is often an obstacle blank higher studies. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे ऑब्स्टिकल के बाद Preposition जो है ये टू Preposition आएगा, ये जो है फिक्स Preposition है, तो यहाँ पे इसका जो है बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा कि गरीबी अक्सर जो है जो हायर स्टडी है उसमें जो है बाधक होती है, तो यहाँ पे इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। Poverty is often an obstacle to higher जो है स्टडीज, ऑप्शन यहाँ पे जो है बी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20, he is absent due blank his illness. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो ड्यू के बाद Preposition जो है टू आएगा, तो ऑप्शन यहाँ पे जो है ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ड्यू टू हिज इलनेस मतलब यहाँ पे फिक्स Preposition है कि ड्यू के बाद Preposition जो है टू आएगा। आगे जो है बीमारी के बारे में बात की जाएगी, तो ऑप्शन यहाँ पे जो है ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा वह अपनी बीमारी के कारण अनुपस्थित था, ऑप्शन यहाँ पे जो है ए करेक्ट हो जाएगा। अगले जो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21, he is dull blank physics mathematics etcetera. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। जब किसी चीज़ में कोई डल है तो यहाँ पे Preposition सिंपली आप डल के बाद जो है एट यूज़ करेंगे। ऑप्शन यहाँ पे जो है ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे फिजिक्स या फिर मैथमेटिक्स या फिर किसी भी सब्जेक्ट में जो है वो डल है तो यहाँ पे एट Preposition यूज़ करेंगे, तो ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा। वह जो है फिजिक्स या फिर गणित आदि में जो है मतलब कमजोर है, ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22, keep yourself aloof blank bad company. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा।
तो अलूफ के बाद Preposition फिक्स जो है फ्रॉम आता है, ऑप्शन यहाँ पे डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे keep yourself aloof from bad company, मतलब कि जो बुरी संगत से खुद को दूर रखें, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। तो अलूफ के बाद फ्रॉम Preposition आता है, ये फिक्स Preposition है, आप लोग याद रखिएगा। अगला जो question, question number 23, he has no ambition blank fame in life. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। एम्बिशन के बाद जो Preposition आता है ये फॉर आता है, ऑप्शन यहाँ पे जो है सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। Ambition for fame in life मतलब कि उन्हें जीवन में प्रसिद्धि की कोई महत्वाकांक्षा नहीं है, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। एम्बिशन फॉर होता है, ऑप्शन यहाँ पे जो है सी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो question, question number 24, he is callous blank my suffering. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए कैलस के बाद फिक्स Preposition क्या आता है। तो कैलस के बाद जो फिक्स Preposition है ये टू आता है, ऑप्शन यहाँ पे जो है बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। कैलस टू ऑप्शन यहाँ पे जो है बी करेक्ट हो जाएगा। वह मेरी पीड़ा के लिए कठोर है, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। कैलस के बाद जो है फिक्स Preposition टू आता है, ऑप्शन यहाँ पे जो है बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो question, question number 25, he is capable blank doing this alone. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा, कैपेबल के बाद preposition ऑफ आता है, कैपेबल ऑफ होता है, आप सभी को पता होगा। ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा। वह अकेले ऐसा करने में सक्षम है, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। कैपेबल ऑफ होता है, ऑप्शन यहाँ पे जो है सी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो question, question number 26, friends अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और अपने 10 फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर किया करें, क्योंकि एक वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगती है। आप लोग जब वीडियो को लाइक और शेयर करते हैं तभी मुझे एक न्यू वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिलता है। तो आप लोग वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करें। अगला जो question, question number 26, he has capacity blank for hard work. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे जो है Preposition आपको फिल नहीं करना है क्योंकि यहाँ पे Preposition ऑलरेडी दिया है। तो यहाँ पे इसका ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। यहाँ इसको हटा दीजिए, तो यहाँ पे फॉर फिल करना है। कैपेसिटी के बाद जो है फॉर Preposition आता है, तो यहाँ पे टाइपिंग में मिस्टेक था, इस वजह से यहाँ पे फॉर जो है टाइप हो चुका है, तो इस वजह से कैपेसिटी फॉर होता है हमेशा। ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा। अगला जो question, question number 27, I do not care blank you. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो केयर के बाद जो है फॉर Preposition आता है, ऑप्शन यहाँ पे जो है डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। केयर फॉर you होता है, ऑप्शन यहाँ पे डी करेक्ट हो जाएगा। मुझे तुम्हारी परवाह नहीं है, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला जो question, question number 28, he is deaf blank 1 year. तो जब आगे एक कान के बारे में बात की जाएगी तो जब एक कान से वो बहरा है तो यहाँ पे जो है आप इन और ऑफ दोनों Preposition यहाँ पे करेक्ट करेंगे। आपको ऑप्शन में जो है केवल एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, मैंने आपको बताने के लिए यहाँ पे दोनों ऑप्शन लिखे हुए हैं।
जब आगे वन ईयर के बारे में बात की जाएगी तो आपको ऑफ और इन दोनों यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे। यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा वह जो है एक कान से बहरा है, तो यहाँ पे इसका ए ऑप्शन और यहाँ पे डी ऑप्शन दोनों करेक्ट हो जाएंगे। एग्जाम में कोई एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, आप दोनों में से एक ऑप्शन को सही कर सकते हैं, दोनों आपको कभी भी साथ साथ नहीं मिलेंगे। अगला जो question, question number 29, he is deaf blank my request. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। अभी मैंने आपको बताया जब आगे एक कान के बारे में बात की जाए तो आपको जो है ऑफ और यहाँ पे इन दोनों Preposition यहाँ पे करेक्ट करने हैं, तो कभी भी आपको दोनों साथ साथ नहीं मिलेंगे। मैंने आपको बताने के लिए दोनों आपको बता दिए हैं। एग्जाम में कोई एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे जो है बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। जब डेफ के बाद आगे एडवाइस के बारे में बात की जाए, रिक्वेस्ट के बारे में बात की जाए, तो यहाँ पे आपको टू Preposition यूज़ करना है, क्योंकि यहाँ पे इस सेंटेंस में जो है ध्यान ना देने के बारे में बात की गई है और ऊपर जो है वो एक कान से बहरा है, तो इस वजह से यहाँ पे ऑफ और इन दोनों करेक्ट हो जाएंगे। और यहाँ पे जो है वो ध्यान ना दे रहा है, मतलब कि किसी चीज़ को मतलब कि वो नहीं सुन रहा है, मतलब कि ध्यान नहीं दे रहा है। तो यहाँ पे जब आगे डेफ के बाद रिक्वेस्ट के बारे में बात की जाए, एडवाइस के बारे में बात की जाए या फिर वंस कंप्लेंट्स के बारे में बात की जाए तो आपको टू Preposition यूज़ करना है। तो यहाँ पे इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगले जो question, question number 30, he deals blank rice clothes etcetera. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे जब डील किसी सामान की की जाए तो आपको Preposition जो है इन यूज़ करना है। ऑप्शन यहाँ पे जो है डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। जब डील किसी सामान की की जाएगी तो आपको इन Preposition यूज़ करना है। तो ऑप्शन यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। जब डील किसी सामान की की जाएगी तो आपको इन Preposition यूज़ करना है। आगे मैं एक Preposition और बताऊंगा डील के बाद, आगे देख लेते हैं। अगला जो question, question number 31, he deals well blank the customers. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। जब डील जो है कस्टमर्स के साथ की जाएगी तो आपको विद Preposition यूज़ करना है, और जब डील जो है किसी सामान की की जाएगी तो आपको इन Preposition यूज़ करना है। दोनों Preposition आपको याद रखने हैं। तो यहाँ पे इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा वह ग्राहकों के साथ अच्छा व्यवहार करता है, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला जो question, question number 32, this book is dedicated blank his father. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो क्वेश्चन नंबर 32 का आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है कि 32 क्वेश्चन का राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। थैंक यू फ्रेंड्स, आप लोगों ने जो है 31 में से कितना स्कोर किया है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और अपने 10 फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर किया करें। अगर आप चैनल पे पहले आप विजिट किए चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।